नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज की जॉब Notification आ चुकी है Tata Memorial Centre की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, टीएमसी की तरफ से नई वैकेंसी आ चुकी है। इसमें कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, क्या क्राइटेरिया इन्होंने रखा हुआ है, क्या सैलरी आपको यहाँ पर मिलने वाली है और यहाँ पर लास्ट डेट क्या होने वाली है, तो सभी कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप बने रहिए वीडियो के एंड तक ताकि आपको सभी चीज़ें यहाँ पर समझ में आए। इसी के साथ हम आज की वीडियो शुरू करते हैं। स्टूडेंट, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें कि हम डेली बेसिस पर आप सभी के लिए गवर्नमेंट जॉब के साथ साथ प्राइवेट जॉब की अपडेट लाने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहले बार विजिट कर रहे हैं, तो आप जरूर से चैनल को विजिट करें और हमारे प्रीवियस वीडियो को जरूर देखें। इन सभी के लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर प्रोवाइड कर देंगे, आप वहाँ से जाकर जरूर चेकआउट करें और आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग आप इन फॉर्म को जरूर फिल आउट करें। तो चलिए बढ़ते हैं डिटेल Notification की तरफ। दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगी टीएमसी की, पहले उसके पहले आप पूरा वीडियो देख लीजिए, समझ लीजिए कि किस तरीके से आपको सारी चीज़ें यहाँ पर करना है। तो देखिए स्टूडेंट, Tata Memorial Centre की तरफ से नई वैकेंसी निकली हुई है, ठीक है, नवी मुंबई में इसकी आपकी यहाँ पर, अ, पोस्टिंग है। अब यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से इन्होंने, अ, प्रोजेक्ट के लिए यहाँ पर डिटेल मांगी गई है। तो पहली जो वैकेंसी है वो है आपकी यहाँ पर असिस्टेंट सुपरवाइजर की, जिसमें आपको इक्कीस हज़ार रुपये मिनिमम सैलरी मिलने वाली है पर मंथ। इसमें आप देख सकते हैं ग्रेजुएशन वाले, डिप्लोमा यदि आपने किया हुआ है कंप्यूटर एप्लीकेशन में तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए नंबर ऑफ वैकेंसी 1 है, ठीक है स्टूडेंट। यदि आप असिस्टेंट सुपरवाइजर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो प्लेस ऑफ वर्क है वो सिंधुदुर्ग में होने वाला है और आपका जो एक्सपीरियंस है वो 2 साल का होना चाहिए इन हेल्थ केयर प्रेफरेंस, मतलब इन हेल्थ केयर में होना चाहिए। और यदि बाकी के जो भी, अ, इनके पास एप्लीकेशन आएंगी उनको भी यहाँ पर प्रेफरेंस दी जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट जो बात है यहाँ पर डाटा एंट्री ऑपरेटर की, जिसमें आपको यहाँ पर 19,000 मिनिमम सैलरी मिलने वाली है, ठीक है ना। खरगोन में आपकी यहाँ पर वैकेंसी, अ, पोस्टिंग होने वाली है। यदि आपने HSC with MSCIT course किया हुआ है या 6 मंथ का आपके पास कंप्यूटर कोर्स है, उसका सर्टिफिकेट है, तो भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए स्टूडेंट यहाँ पर 1 साल का मिनिमम एक्सपीरियंस मांगा गया है इन हेल्थ केयर सेटअप में। नंबर ऑफ वैकेंसी की यदि हम बात करते हैं तो 2 वैकेंसी इन्होंने यहाँ पर रखी हुई है। थर्ड और लास्ट पोस्ट है यहाँ पर फील्ड इन्वेस्टिगेटर की, जिसमें आपको 21,000 से ज़्यादा सैलरी मिलने वाली है। विशाखापट्टनम में पोस्टिंग होने वाली है, सिंधुदुर्ग में पोस्टिंग होने वाली है, ठीक है स्टूडेंट। जैसे कि टोटल वैकेंसी यहाँ पर 7 है, तो 3 पोस्टिंग आपकी विखा-, विशाखापट्टनम में होगी और 4 वैकेंसी यहाँ पर सिंधुदुर्ग के लिए है। मिनिमम 1 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है हेल्थ केयर सेटअप में। यदि आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है साइंस में विद कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, कंप्यूटर का कोई कोर्स किया हुआ है जिसमें ऑफिस सॉफ्टवेयर आपको याद होना चाहिए, तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो ये एक इजी क्राइटेरिया इन्होंने रखा हुआ था, यदि आप इसमें एलिजिबल रहते हैं तो आप जल्दी से इसमें अप्लाई करें।
यदि हम बात करें ड्यूरेशन की तो छः मंथ की आपकी यहाँ पर ट्रेनिंग होने वाली है, मतलब छः महीने का ही ये प्रोजेक्ट है। यदि टाइम बढ़ता है, प्रोजेक्ट आगे जाता है, तो आपकी यहाँ पर पोस्टिंग को बढ़ा दिया जाएगा। ठीक है, जो भी आपका रिलेवेंट रिज्यूम है, रिलेवेंट डॉक्यूमेंट है, आपको इनकी ऑफिशियल मेल जो आपको यहाँ पर दिख रही है इस पर आपको सेंड कर देना है। और लास्ट डेट है वो स्टूडेंट यहाँ पर 10 जून इसकी लास्ट डेट यहाँ पर रखी गई है। ठीक है स्टूडेंट, इंटरव्यू होगा आपका यहाँ पर, किसी प्रकार की कोई भी एग्जाम नहीं होने वाली है। सभी आपको डिटेल आपके इंटरव्यू से रिलेटेड, आपकी यहाँ पर पोस्टिंग से रिलेटेड सभी कुछ आपको यहाँ पर मेल से थ्रू बता दिया जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, इस तरीके से आप सारी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं। और आप याद रखिएगा कि लास्ट डेट जो है वो 10 जून इसकी लास्ट डेट होने वाली है। तो आई थिंक आपको आज की ये पूरी वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें। हम चैनल पर पहली बार विजिट करते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ में आने वाली जॉब की Notification को प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को जरूर हिट करें ताकि सभी Notification की डिटेल आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching.
दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हम आपको बता दें कि हम डेली बेसिस पर जिस तरीके से यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करते हैं उसी तरीके से हम टेलीग्राम चैनल पर भी हमारे पोस्ट आती रहती है। हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसका नाम है AllTechnicalJobsUpdates। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम डेली बेसिस पर आप सभी के लिए गवर्नमेंट जॉब के साथ साथ प्राइवेट जॉब के अपडेट प्रोवाइड करते हैं, करियर गाइडेंस से वीडियो अपलोड करते हैं। आप भी आपको कोई पर्सनल प्रॉब्लम रहती है हम उसको सॉर्ट आउट करने की यहाँ पर पूरी पूरी कोशिश करते हैं। ठीक है ना, कुछ पीडीएफ भी हम यहाँ पर आपको सॉर्ट आउट करते हैं जो हमें यहाँ पर आपको मिलती है वो हम आपके साथ यहाँ पर शेयर करते हैं। यदि आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम रहती है तो आप हमारा यूट्यूब चैनल के साथ साथ आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो ध्यान रखें, AllTechnicalJobsUpdates आप सर्च करेंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पर तो आपको इसका ज्वाइनिंग लिंक मिल जाएगी, या आप हमारे कमेंट सेक्शन में भी देख सकते हैं, वहाँ पर भी आपको मिल जाएगी। तो ज़रूर से हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें।